कल शाम राजौरी जिला के डेरागली के जंगलाती इलाके में मिलिटेंटों ने भारतीय फौज की दो गाड़ियों पर हमला किया है, जिसके चलते चार फौजी एहलकार हलाक जबकि तीन दीगर जख्मी हो गए। भारी हथियारों से लैस मिलिटेंटों ने भारतीय फौज पर घात लगाकर हमला किया है और यह हमला जम्मू डिवीजन के थाना मंडी इलाके में शाम देर गए मिलिटेंटों ने अंजाम दिया है। मिलिटेंटों की जानिब से किए गए इस हमले के सिलसिले में फौजी जराये ने बताया कि राजौरी और पुंछ सेक्टर के जंगलाती इलाकों में तकरीबन इस वक्त 25 से 30 Pakistani मिलिटेंट छुपे बैठे हैं, जो Rajouri-Poonch sector में मिलिटेंसी को बहाल करने की कोशिशें कर रहे हैं। दिफाई जराये का ये भी मानना है कि इन मिलिटेंटों को पाकिस्तान और चीन ने एक गेम प्लान के तहत इस पार धकेला है ताकि लद्दाख सेक्टर से भारतीय फौजियों को हटाया जा सके और हिंदुस्तानी फौज पर दबाव बढ़ाया जाए। आपको याद दिलाते हैं कि 2020 में भारत ने चीनी जारियत का मुकाबला करने के लिए पुंछ सेक्टर से राष्ट्रीय राइफल्स की फोर्सेस को लद्दाख मुंतकिल किया था ताकि तवाज़ुन को दोबारा कायम किया जा सके और हाल ही में हिंदुस्तानी फौज ने मिलिटेंसी की कार्रवाइयों का मुकाबला करने के लिए एक और ब्रिगेड को इलाके में मुंतकिल किया था। यही वजह है कि मिलिटेंट अक्सर व बेशतर इसी इलाके को टारगेट करते हैं। वहीं अगर पुंछ राजौरी सेक्टर की बात करें, जो कल वहां पर हमला पेश आया है, उस हमले में भारतीय फौज के चार फौजी एहलकारों को हलाक किया गया है और साथ ही तीन दीगर जख्मी भी हुए हैं। और इसी सिलसिले में दिफाई जराये ने जानकारी दी है कि पुंछ और राजौरी सेक्टर के बालाई इलाकों में तकरीबन 25 से 30 Pakistani militant security forces पर हमला करने के लिए जंगलाती इलाकों में छुपे हुए हैं। और कल का जो हमला पेश आया है, जो राजौरी के थाना मंडी इलाके में किया गया है, ये भी इन्हीं मिलिटेंटों की जानिब से किया गया है, जिन्होंने फौज की दो गाड़ियों पर घात लगाकर हमला करके चार फौजियों को हलाक किया है, जबकि तीन दीगर एहलकार भी इस हमले में जख्मी हुए हैं।